जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो चलिए कल के प्रश्नों के रिवीजन के साथ में आज के इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो पहला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में किस राज्य की सरकार ने एक ब्लॉक एक उत्पाद योजना को शुरू करने की घोषणा की है? तो ये घोषणा हरियाणा की सरकार ने की है, यानी कि ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि प्रत्येक वर्ष नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो ये दिवस हर साल होता है 18 जुलाई को, यानी कि ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि किस आईआईटी संस्थान के द्वारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित एनबी ड्राइवर नाम से एक गणितीय मॉडल को विकसित किया गया? तो ये विकसित किया है आईआईटी मद्रास ने, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जो पुस्तक अभी प्रकाशित हुई है जिसका नाम है द इंडिया स्टोरी, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं हमारे आरबीआई के पूर्व गवर्नर बिमल जालान साहब। ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि भारत के किस राज्य में जो पहला आपका भिक्षु फल है इसकी रोपाई की गई? तो इसकी रोपाई हुई है आपके यहाँ पर हिमाचल प्रदेश राज्य में, तो ऑप्शन हमारा डी हो सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि गूगल क्लाउड ने किस शहर में अपना दूसरा क्लाउड रीजन खोलने की घोषणा की है? तो ये घोषणा हुई है दिल्ली में, यानी कि ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि चौहत्तरवें कॉन्स फिल्म फेस्टिवल में किसने सर्वश्रेष्ठ डॉक्यूमेंट्री के लिए गोल्डन आई पुरस्कार जीता है? तो ये जीता पायल कपाड़िया ने, यानी कि ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि भारतीय ओलंपिक समिति के द्वारा किसे टोक्यो ओलंपिक के लिए प्रेस अताशे के रूप में नामित किया गया? तो यहाँ पर नामित किए गए हैं, नाम इनका है बी के सिन्हा, तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि टोक्यो ओलंपिक 2021 के क्लोजिंग सेरेमनी में भारत की तरफ से कौन बनाए गए हैं ध्वजवाहक? तो इनका नाम है बजरंग पुनिया, ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि 18 जुलाई 2021 को गूगल ने किस भारतीय महिला का डूडल बना करके सम्मानित किया? तो इनका नाम है कादम्बनी गांगुली, हमारे देश की पहली महिला ग्रेजुएट हैं, तो ऑप्शन हमारा सी होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किस संगठन के द्वारा विश्व का जो पहला Carbon Border Tax है इसकी घोषणा की गई? तो घोषणा की है यूरोपियन यूनियन ने, ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में British Grand Prix Formula One race का जो खिताब है ये किसने जीता है? तो इसे जीत लिया है यूके के लुइस हैमिल्टन ने, ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि जुलाई 2021 में केवीआईसी के द्वारा किस राज्य में बोल्ड नाम से एक प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया? तो इसे अभी लॉन्च किया गया है राजस्थान राज्य में, यानी कि ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न था कि किस राज्य या यूटी में गुरेज पर्व मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा ये आपके जम्मू कश्मीर में होता है, तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। और आखिरी प्रश्न था कि किस देश के पेगासस स्पाईवेयर के जरिए भारत के जो पत्रकार हैं उनकी जासूसी का मामला इस समय चर्चा में है? तो ये आपके इजराइल की कंपनी के द्वारा विकसित है जिसका नाम है एनएसओ ग्रुप। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर डी हो जाएगा करेक्ट। वीडियो में हम लोग आगे बढ़ें उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अब मेरी लाइव क्लासेज आप Unacademy के ऊपर भी अटेंड कर सकते हैं। आज से आपके जो ग्रुप डी के हम लोग 83 सेट डिस्कस कर चुके हैं उसका शुरू हो रहा है रिवीजन। तो दिन में 12 बजे आपके रिवीजन वाली क्लास होगी। बाकी जो हमारे ग्रुप डी के 4-5 सेट बचे हुए हैं उनकी क्लास आपकी होगी 3:30 बजे। तो दोनों क्लास आपके ग्रुप डी के लिए हैं। अगर आपको आने वाले समय में ग्रुप डी एग्जाम को देना है तो उसके लिए आप इन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। बस आपको नीचे पिन कमेंट में उन क्लासेस की लिंक मिल जाएगी, उसके ऊपर क्लिक करके आप इनरोल कर सकते हैं। इस समय Unacademy के ऊपर आपका मेगा सब्सक्रिप्शन का ऑफर चल रहा है, यानी कि अगर आप लोग SSC के एक साल का सब्सक्रिप्शन खरीदते हैं जो कि लगभग आपको बावन सौ रुपये का पड़ेगा, तो यहाँ पर आपको छः महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी मिलेगी। दो साल का लेंगे तो बारह महीने की एक्स्ट्रा वैलिडिटी आपको यहाँ पर मिलेगी। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर आप लोग मेरा कोड यूज़ करते हैं KV10 तो इससे आपको टेन परसेंट का Discount मिलेगा। और यहाँ पर अगर आप लोग तीस परसेंट तक का Discount चाहते हैं तो आप मुझसे व्हाट्सएप के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको तीस परसेंट तक का Discount मिल सकता है। ध्यान रखिएगा, आपके इक्कीस जुलाई से जो हमारा SSC कैटेगरी है उसमें नए बैचेज की शुरुआत हुई है। तो आने वाले समय में चाहे आपको जीडी का एग्जाम देना हो, SSC सीजीएल का देना हो, एमटीएस का देना हो, सीएचएसएल का देना हो या फिर जेई का देना हो, उन सभी के लिए आप यहाँ पर एक सब्सक्रिप्शन में सारे एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। तो बस आपको विजिट करना है Unacademy के ऊपर, गोल अपना चूज करना है यहाँ पर SSC एग्जाम और गेट सब्सक्रिप्शन के ऊपर क्लिक करके कोड यूज करना है KV10, जिससे आपको मिलेगा यहाँ पर मैक्सिमम Discount. तो ये आप लोग चेक कर सकते हैं। चलिए अब वीडियो की करते हैं शुरुआत। पहला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष अंतर्राष्ट्रीय शतरंज दिवस आपका कब मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा, ये जो दिवस होता है हर साल मनाया जाता है बीस जुलाई को, यानी कि ऑप्शन हमारा बी हो जाएगा करेक्ट। अब शतरंज के बारे में तो पहले आपको यही याद रखना है कि ये हमारा एक ऐसा खेल है जिसका आविष्कार हमारे देश में हुआ था। तो हमारे देश में इसका आविष्कार हुआ था और उस समय इसे चतुरंग नाम से जाना जाता था। दरअसल फिडे नाम की जो हमारी चेस की इंटरनेशनल संस्था है उसी का आपके 20 जुलाई को हुई थी स्थापना। तो इसका जो आपके विश्व की सद्भावना को बढ़ाने में योगदान रहा है, यानी कि चेस खेल का, उसी को सम्मान देने के लिए हर साल अंतर्राष्ट्रीय चेस दिवस मनाया जाता है 20 जुलाई को। तो ध्यान रखेंगे, ऑप्शन हमारा यहाँ पर बी हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि मंगोलिया और ताजिकिस्तान के साथ में कौन सा अन्य देश है जो कि अभी आईसीसी का सदस्य बना है? तो टोटल हमारे तीन देश हैं जो कि अभी आईसीसी के सदस्य बने हैं। एक है आपका मंगोलिया, दूसरा है ताजिकिस्तान और तीसरे देश का नाम है स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड जो कि यूरोप का है। तो ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा करेक्ट। दरअसल अभी तक हमारा जो आईसीसी था इसके कुल मेंबर कंट्री की संख्या थी 103। तो अभी आपका जो ताजिकिस्तान और मंगोलिया है ये एशिया से क्रमशः बाईसवें और तेईसवें नंबर के सदस्य देश बने। और स्विट्जरलैंड की बात करते हैं तो यूरोप से ये पैंतीसवें नंबर का सदस्य देश बन गया है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर तीन देश सदस्य बने हैं, मंगोलिया, स्विट्जरलैंड और ताजिकिस्तान। अब कुल सदस्य देशों की संख्या हो गई है 106। ध्यान रखिएगा आईसीसी का मुख्यालय आपको दुबई में मिलेगा। अध्यक्ष इसके समय ग्रेग बार्कले हैं और सीईओ थे मनोज साहनी, जिनको अभी आईसीसी के पद से मुक्त कर दिया गया है। अगला प्रश्न है कि फिक्स डिपॉजिट से पैसे ट्रांसफर करने की सुविधा शुरू करने वाला पहला पेमेंट बैंक कौन बना? तो ये बन गया है पेटीएम पेमेंट बैंक, यानी कि ऑप्शन हमारा डी हो जाएगा करेक्ट। अब देखिए ये मामला होता क्या है, आप सभी को पता होगा कि जब एक बार आप एफडी करवा देते हैं, यानी कि कुछ पैसा आप एक बार बैंक में फिक्स करवा देते हैं, तो उसका एक मिल जाता है आपको मैच्योरिटी पीरियड, और उस मैच्योरिटी पीरियड के बाद अगर आप लोग पैसा लेंगे तो फिर आपको इस एफडी के ऊपर कुछ मिलता है इंटरेस्ट। लेकिन कई बार क्या होता है कि आपको ज़रूरत पड़ जाती है, जैसे कोविड में काफ़ी लोगों को ज़रूरत पड़ रही है और आप अपने एफडी को तुड़वा देते हैं या मैच्योरिटी से पहले आप इसको पैसा निकाल लेते हैं, तो उस स्थिति में आपको थोड़ा सा जुर्माना वगैरह भी देना पड़ता है। लेकिन अभी पेटीएम ने हमारे ये कहा है, यानी कि जो इनका पेमेंट बैंक है, इन्होंने ये कहा है कि अगर आपके पास में एफडी अकाउंट है और इस एफडी अकाउंट से आप अपने करंट अकाउंट में या सेविंग अकाउंट में पैसे को ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर आसानी के साथ में कर सकते हैं और इसके ऊपर आपको किसी भी प्रकार का फाइन वगैरह नहीं देना पड़ेगा। तो हमारे देश का ऐसा पहला बैंक बन गया है जिसके द्वारा इस प्रकार की सुविधा की शुरुआत की गई है। अच्छा, एक पॉइंट आपको और ध्यान रखना है कि जो हमारा पेटीएम पेमेंट बैंक है, इसने इंडस इंड बैंक के साथ में समझौता कर रखा है, तो एफडी की जो इनकी सुविधा है वह इंडस इंड बैंक के माध्यम से मिलती है। पेटीएम पेमेंट बैंक की बात करते हैं तो मुख्यालय आपको नोएडा में मिलेगा। अध्यक्ष इसके विजय शेखर शर्मा हैं और एमडी और सीईओ हैं सतीश गुप्ता। अगला प्रश्न है कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के द्वारा किस शहर में हमारे देश का जो पहला ग्रीन हाइड्रोजन प्लांट है इसकी की जाएगी स्थापना? तो आईओसी की जो आपकी मथुरा में रिफाइनरी है वहां पर इसकी स्थापना की जानी है, तो ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अब ये आपका ग्रीन हाइड्रोजन ईंधन है क्या, पहले आइए इसके बारे में थोड़ा सा जानते हैं।
देखिए, जो आपका जल होता है, आप सभी को पता होगा कि जो हमारा पानी होता है ये बना होता है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से। तो यहाँ पर जो प्लांट आपका बनेगा, यानी कि मथुरा में जो रिफाइनरी में प्लांट बनाया जाएगा आईओसी के द्वारा, ये प्लांट क्या करेगा कि इलेक्ट्रोलिसिस माध्यम से, यानी कि जो आपका इलेक्ट्रोलिसिस का प्रोसेस होता है उसके माध्यम से जल के अणुओं को यहाँ पर तोड़ देगा और इनमें से निकाल लेगा हाइड्रोजन। हाइड्रोजन की अगर हम लोग बात करते हैं तो ये हमारा एक प्रकार का स्वच्छ ईंधन होता है, यानी कि इससे हमारे पर्यावरण को कोई नुकसान नहीं होता है। तो आईओसी का ये टारगेट है कि जो आपका पर्यावरण प्रदूषण है उसको कम किया जाए और इसी के लिए इनके द्वारा ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट, अ, प्लांट की यहाँ पर स्थापना की जानी है। एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा कि आईओसी हमारे देश की महारत्न कंपनी है और इन्होंने अपना टारगेट रखा है कि जो ये 80 मीट्रिक टन हर साल कच्चे तेल को रिफाइन करते हैं उसको भी ये बढ़ाएंगे 105 मीट्रिक टन 2023-24 तक। मुख्यालय इसका आपको नई दिल्ली में मिलेगा। श्रीकांत माधव वैद्य इस समय इसके अध्यक्ष हैं। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किस खिलाड़ी ने स्पार्कसन चेस ट्रॉफी का खिताब जीता है? तो ये जीता है हमारे देश के चैंपियन खिलाड़ी विश्वनाथन आनंद ने, यानी कि हमारा ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, डोर्टमंड में इसका आयोजन किया गया और यहाँ पर विश्वनाथन आनंद जी ने रूस के खिलाड़ी थे व्लादिमीर क्रैमनिक, इनको यहाँ पर हरा दिया है। तो बस इतना याद रखिएगा कि विश्वनाथन आनंद ने इसको जीता है। अच्छा, अब आनंद जी की बात हुई है तो कई सारे रिकॉर्ड भी हैं इनके नाम पर, जैसे कि हमारे देश के पहले ग्रैंड मास्टर ये बने थे उन्नीस सौ अट्ठानवे में। कब? नाइनटीन नाइनटी, अ, नाइनटीन एट्टी एट में, 1988 में ये भारत के पहले ग्रैंड मास्टर बने थे। और हमारे देश में जब उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में खेल रत्न पुरस्कारों की शुरुआत हुई थी तो पहले खिलाड़ी हैं हमारे देश के जिनको यहाँ पर खेल रत्न पुरस्कार मिला हुआ है। तो ये दोनों पॉइंट बहुत पूछे जाते हैं, इनके बारे में आपको जरूर याद रखना है। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में ब्लॉकचेन आधारित शैक्षणिक डॉक्यूमेंटेशन को लागू करने वाला भारत विश्व का किस नंबर का देश बना है? तो हम दुनिया के चौथे नंबर के देश बन गए हैं जिन्होंने इसको लागू किया है। तो ऑप्शन आपका डी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अब आइए थोड़ा सा समझते हैं कि ये प्रोसेस हमारा है क्या। देखिए, होता क्या है कि जो आपकी मार्कशीट वगैरह होती है जो कि शैक्षणिक संस्थान के द्वारा जारी किया जाता है, कई बार क्या होता है कि वो हमारे मार्कशीट ऐसे होते हैं जिनमें टेम्परिंग की जा सकती है। तो अब हमारे देश का जो यहाँ पर महाराष्ट्र नाम का राज्य है उसने लेजिट डॉक नाम की जो एक स्टार्टअप है उसके साथ में समझौता किया है और इस समझौते के अंतर्गत महाराष्ट्र के द्वारा जो भी यहाँ पर डिप्लोमा सर्टिफिकेट जारी किए जाएंगे वो आपके ऐसे सर्टिफिकेट होंगे जिनको आप दुनिया में किसी भी स्थान से 10 सेकंड में मात्र एक्सेस कर सकते हैं। और यहाँ पर इन सर्टिफिकेट में किसी भी प्रकार की कोई टेम्परिंग वगैरह नहीं की जा सकती है। तो महाराष्ट्र यहाँ पर हमारे देश का पहला राज्य बना है और इस प्रकार से हमारा देश दुनिया का चौथा देश बन गया है जिसने इस प्रकार की सुविधा को शुरू किया है। माल्टा, सिंगापुर और बहरीन ये दुनिया के तीन दिन, तीन देश ऐसे हैं जिन्होंने ब्लॉकचेन के ऊपर आधारित इस प्रकार की प्रक्रिया को शुरू किया हुआ है और अब भारत चौथा देश बन गया है। तो ऑप्शन यहाँ पर चौथा हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि वर्ष 2021 में किस खिलाड़ी को मोहन बागान रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो ये जो पुरस्कार है दो लोगों को मिलेगा। क्या नाम है इनका? तो इनका सॉरी, दो लोगों को पिछले साल मिला था, तो उन दो लोगों का नाम आप लोग बताइएगा। पिछले साल दो लोगों को जिनको मिला था उनका नाम आपको नीचे कमेंट में बताना है। तो एक तो हमारे हैं यहाँ पर शिवाजी बनर्जी, तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। शिवाजी बनर्जी की बात करते हैं तो जो हमारा मोहन बागान फुटबॉल क्लब है इसके ये पूर्व शॉट स्टॉपर रहे थे, यानी कि फुटबॉल के ये खिलाड़ी थे और इनको मरणोपरांत यहाँ पर इस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। मोहन बागान एथलीट क्लब की बात करते हैं तो इसके आपके तीन भाग होते हैं, एक हमारा फुटबॉल से जुड़ा है, एक आपका क्रिकेट से जुड़ा हुआ है और एक हमारा जुड़ा हुआ है एथलेटिक्स से। ये आपको मिल जाएगा कोलकाता में और वर्ष 2001 में पहली बार इनके द्वारा मोहन बागान रत्न पुरस्कार दिया गया था। तो ध्यान रखिएगा इस साल ये पुरस्कार मिलेगा शिवाजी बनर्जी को। ऑप्शन हमारा ए होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि किस देश ने हज में शामिल होने वाले महिलाओं के लिए पुरुष अभिभावक की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया है? तो ये समाप्त किया है सऊदी अरब ने, यानी कि ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। देखिए अब ये मामला है क्या, आप सभी को पता होना चाहिए, खास तौर पे जो मुस्लिम धर्म से जुड़े हुए नहीं हैं, कि अगर कोई भी हमारे मुस्लिम समुदाय की महिला हज की यात्रा पर जाना चाहती है तो फिर उसको यहाँ पर अपनी यात्रा के दौरान एक पुरुष अभिभावक का भी रजिस्ट्रेशन करना होगा। यानी कि सऊदी अरब की कोई महिला अभी तक अकेले हज की यात्रा पर नहीं जा सकती थी, लेकिन अब सऊदी अरब की जो सरकार है इन्होंने एक यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया। नोटिफिकेशन में इन्होंने ये बताया है कि अगर कोई महिला अकेले भी हज की यात्रा पर जाना चाहती है तो वो अकेले हज की यात्रा पर मक्का शहर में जा सकती है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी यानी कि सऊदी अरब हो जाएगा करेक्ट। अच्छा, हमारे देश में क्या स्थिति है, तो ध्यान रखिएगा 2017 में जो हमारे यहाँ पर हज के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ था उसी दौरान सरकार ने ये कह दिया था कि अगर हमारे देश से कोई महिला जाना चाहती है तो वो आपके हज की यात्रा पर जा सकती है। अगर हम लोग बात करते हैं हज की यात्रा किस शहर के लिए की जाती है, तो ये आपके मक्का के लिए की जाती है, जो कि हमारे इस्लाम धर्म का सबसे पवित्र स्थान माना जाता है। और ऐसा माना जाता है कि जो भी हमारे मुस्लिम धर्म के लोग हैं उनको अपने जीवन में कम से कम एक बार हज की यात्रा करनी चाहिए। तो ऑप्शन यहाँ पर सऊदी अरब होगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में रूस ने कितनी मारक क्षमता के हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जरकोन का यहाँ पर किया है परीक्षण। अच्छा, मारक क्षमता मैंने पूछा, ऑप्शन में दे दिया देश। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो आपकी जरकोन मिसाइल है, पिछले साल भी हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस किया था, इसकी जो मारक क्षमता है वो आपकी होती है 1000 किलोमीटर। ध्यान रखिएगा ये हमारी हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल है, यानी कि इसकी जो आपकी स्पीड हो सकती है वो हो सकती है टोटल 9 मैक तक। कितना हो सकती है? 9 मैक तक हो सकती है। 1000 किलोमीटर इसकी रेंज होती है। तो ऑप्शन हमारा 1000 किलोमीटर हो जाएगा करेक्ट। ये मैं आपको पीडीएफ में करेक्ट करके दूंगा। दरअसल मैं एक लोगों से बात कर रहा था तो उस दौरान इस प्रश्न को मैंने लिखा, तो इसीलिए ऑप्शन इसके हो गए गलत। तो ध्यान रखिएगा 1000 किलोमीटर इसकी रेंज है। तो अभी रसिया के द्वारा जो इनका व्हाइट सी है वहां पर गोर्स्को शिप के द्वारा इसका परीक्षण किया गया। हालांकि अपने परीक्षण के दौरान इन्होंने बस केवल 350 किलोमीटर की दूरी पर जो टारगेट स्थित था उसको यहां पर कर दिया है हिट। इसकी टोटल रेंज 1000 किलोमीटर होगी और 9 मैक की गति से ये अपने टारगेट को हिट कर सकता है, यानी कि ध्वनि की गति से भी 9 गुना तेज स्पीड में ये टारगेट को हिट कर सकता है। बात करते हैं इस हमारे रॉकेट की, तो रूस की एक कंपनी है जिसका नाम है एनपीओ मसीनो स्ट्रोएनिया, तो इसी के द्वारा इस रॉकेट को यहाँ पर डेवलप किया गया है। तो ऑप्शन हमारा यहाँ पर रसिया हो जाएगा करेक्ट। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में डिजिटल लैंड यूज डाटा को पूरा करने वाला पहला महाद्वीप कौन बना? तो पहला महाद्वीप बन गया है अफ्रीका। ऑप्शन हमारा यहाँ पर सी हो जाएगा करेक्ट। तो दरअसल क्या ये मामला हुआ है, देखिए यहाँ पर अफ्रीका की सरकार, अफ्रीका का जो आपका यूनियन कमीशन है, यानी कि अफ्रीकन यूनियन कमीशन है, उसके द्वारा खाद्य और कृषि संगठन के साथ में मिलकर के 2018 से लेकर के 2020 तक जो आपके अफ्रीका का लैंड था उसके संबंध में डेटा को यहाँ पर एकत्रित किया गया। डेटा के दौरान ये पता चला है कि अफ्रीका में जो हमारे वन क्षेत्र हैं, इन वन क्षेत्र के बाहर आपको टोटल 7 बिलियन वृक्ष मिलेंगे। जैसे हम लोगों ने पढ़ा है भारत के बारे में कि हमारे यहाँ पर जो टोटल आपका फॉरेस्ट और ट्री कवर है ये 24.56 है, जबकि 21.67% हमारा है केवल यहाँ पर फॉरेस्ट कवर। समझ गए? तो इसका मतलब ये हुआ कि 3.3% से थोड़ा सा ज़्यादा हमारे जो वृक्ष हैं वो आपके फॉरेस्ट से बाहर हैं। उसी प्रकार से यहाँ पर बताया गया कि 7 बिलियन जो वृक्ष हैं वो आपके फॉरेस्ट से बाहर हैं। इसके अलावा ये भी पता चला कि 2018 की तुलना में अफ्रीका में जो आपकी कृषि भूमि है उसमें 25% की वृद्धि हुई है। तो ध्यान रखेंगे अफ्रीका दुनिया का पहला महाद्वीप बन गया है जिसने इस प्रकार के डिजिटल लैंड यूज डेटा का यहाँ पर यूज किया है। तो सी हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट। अगला प्रश्न है कि प्रत्येक वर्ष विज्ञान अन्वेषण दिवस यानी कि साइंस एक्सप्लोरेशन डे या जिसे हम लोग मून डे के नाम से जानते हैं, ये कब मनाया जाता है? तो ये हर साल होता है 20 जुलाई को, यानी कि ऑप्शन हमारा सी हो जाएगा करेक्ट। अब क्यों ये मनाया जाता है 20 जुलाई को? आप सभी को ये पता होगा कि 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को अमेरिका के दो एस्ट्रोनॉट थे। कौन-कौन थे? तो एक तो आपके थे यहाँ पर नील आर्मस्ट्रांग और दूसरे थे यहाँ पर एडविन बज। तो ये दोनों चंद्रमा की सतह पर लैंड हुए थे और इसीलिए हर साल 20 जुलाई को साइंस एक्सप्लोरेशन डे मनाया जाता है। अच्छा, आपको ये भी ध्यान रखना है कि मिशन अपोलो के अंतर्गत ये लोग आपके चंद्रमा की सतह पर पहुंचे थे। तो सबसे पहले चंद्रमा के ऊपर कदम रखा था नील आर्मस्ट्रांग ने और उसके बाद में एडविन बज ने चंद्रमा के ऊपर अपना कदम रखा था। और उन्नीस सौ चौरासी में अमेरिका के जो राष्ट्रपति थे रोनाल्ड रीगन, उनके द्वारा इस दिवस की घोषणा की गई थी। और इस समय तो आपको पता ही होगा कि जो दुनिया के सबसे धनी व्यक्ति हैं यानी कि जेफ बेजोस साहब, वो भी आपके स्पेस की यात्रा पर गए हुए हैं। कल उन्होंने एक वीडियो भी अपने इंस्टाग्राम के ऊपर पोस्ट किया था, तो आपको देखना चाहिए उसे। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में प्रकाशित पुस्तक आरएसएस बिल्डिंग इंडिया थ्रू सेवा के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक हैं भाजपा के नेता सुधांशु मित्तल। ऑप्शन हमारा यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ध्यान रखिएगा, ये जो पुस्तक है जिसका नाम है आरएसएस बिल्डिंग इंडिया थ्रू सेवा, इसमें यह बताया गया है कि आरएसएस के द्वारा हमारे देश के सामाजिक कार्यों में किस प्रकार का योगदान दिया गया है और कौन-कौन से कार्य यहाँ पर आरएसएस के द्वारा किए गए हैं। क्योंकि आरएसएस की हमारे देश में एक छोटी सी निगेटिव छवि भी है, तो उसको यहाँ पर कवर करने के लिए या उस निगेटिव छवि के इतर जो आरएसएस के कार्य हैं उनको लोगों के सामने लाने के लिए इस किताब को यहाँ पर लिखा गया है। और इस पुस्तक का अभी चीनी भाषा में अनुवाद भी किया गया है और उस अनुवादित पुस्तक को फिर से प्रकाशित किया गया। अनुवाद किया है आपके जैक बो ने। तो ध्यान रखिएगा, सुधांशु मित्तल के द्वारा ये लिखी गई है। चलिए आरएसएस की बात हुई है तो आप जरा कमेंट में मुझे ये बताइएगा कि आरएसएस की स्थापना कब और किसके द्वारा की गई थी, उनका नाम आपको नीचे कमेंट में बताना है। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में भारत ने किस देश से एम एच सिक्सटी आर हेलीकॉप्टर का पहला बैच प्राप्त किया है? तो ये हमने प्राप्त किया है अमेरिका से। ये आपका वही हेलीकॉप्टर है जिसे हम लोग रोमियो हेलीकॉप्टर भी कहते हैं। तो अमेरिका से हमने 2.4 बिलियन डॉलर में टोटल 24 के लिए समझौता किया था, जिसमें से अभी हमको दो मिल गए हैं, तो हमारा ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ध्यान रखिएगा कि ये जो हेलीकॉप्टर हैं वो हमारी नौसेना के लिए हैं। किसके लिए हैं? नौसेना के लिए अभी इसको हमने प्राप्त किया है। तो खोज में, बचाव में या फिर जो आपके कम्युनिकेशन वगैरह हैं उनमें इन रोमियो हेलीकॉप्टर का यूज किया जा सकता है। ध्यान रखिएगा इसके बारे में। दुनिया की जो सबसे बड़ी शस्त्र निर्माता कंपनी है यानी कि लॉकहीड मार्टिन, उसके द्वारा इसका निर्माण किया गया है। तो ये पॉइंट भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगला प्रश्न है कि जुलाई 2021 में किस आयुध बोर्ड फैक्ट्री ने नौसेना व कोस्ट गार्ड को स्टेबिलाइज्ड रिमोट कंट्रोल्स गन सौंपे हैं? तो ये जो हमारे गन है इनका निर्माण त्रिची ने किया था। ऑप्शन आपका यहाँ पर ए हो जाएगा करेक्ट। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से ये गन होंगे। अब ध्यान रखिएगा, ये जो गन आपके त्रिची की आयुध फैक्ट्री बोर्ड ने बनाया है उसके लिए जो इनको टेक्नोलॉजी है वह आपके इजराइल की एल्बिट सिस्टम के द्वारा दिया गया था। तो उसी टेक्नोलॉजी के ऊपर इनके द्वारा इस गन का निर्माण किया गया है। तो इसमें से आपके जो 15 गन हैं वो हमारी नौसेना को सौंपे गए हैं, बाकी 10 गन आपके ऐसे हैं जिसको दिया गया है कोस्ट गार्ड को। तो जो हमारे शिप वगैरह होते हैं उनके ऊपर इसको फिट किया जा सकता है और वहां से इससे फायरिंग की जा सकती है। तो ध्यान रखिएगा।
ऑप्शन हमारा यहाँ पर ट्रिची हो जाएगा करेक्ट, जो कि आपके तमिलनाडु में है। चलिए, कल मैंने आपसे पूछा था कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल का मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका जो मुख्यालय है वो आपको मिल जाएगा बर्लिन में। कहाँ पर? जर्मनी का शहर है बर्लिन, वहां पर आपको मिलेगा। Institute of economic and peace का मुख्यालय कहाँ पर है, तो इसका जो मुख्यालय है वह आपके ऑस्ट्रेलिया के सिडनी शहर में है, तो ऑप्शन आपका सिडनी होगा करेक्ट। इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट की बात करते हैं तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो आपको मिल जाएगा लंदन में। आज के वीडियो से आपके लिए प्रश्न है, पहला प्रश्न यही है कि पिछले साल मोहन बागान रत्न पुरस्कार जो है वो आपके किसको दिया गया था। दूसरा प्रश्न क्या है? दूसरा प्रश्न आपके सामने ये है कि जो हमारा यहां पर अभी मैंने पूछा क्या था प्रश्न भाई, एक मिनट जरा रुक जाइए। हाँ, आपको ये बताना है कि जो आपका आरएसएस है, आरएसएस की जो स्थापना है वो किसके द्वारा की गई थी, तो आरएसएस की स्थापना के बारे में बताना है। तीसरे प्रश्न में आपको क्या बताना है? तीसरे प्रश्न में आपको ये बताना है कि जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया है उसका चुनाव निशान क्या है। तो ये सारे आपके ग्रुप डी एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं, इनके बारे में नीचे कमेंट में आप लोग बताइएगा। बाकी ग्रुप डी की जो स्पेशल क्लास है उनकी लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगी, तो उसके ऊपर क्लिक करके आप मुझे ज्वाइन कर सकते हैं। लाइव क्लास होती है, लाइव पोल होता है, क्लास के दौरान ही आप अपनी तैयारी का भी पता कर सकते हैं। डिटेल फॉर्मेट में आपको पीडीएफ भी मिलती है जिससे आप लोग रिवीजन कर सकते हैं और अपनी ग्रुप डी की तैयारी को और ज़्यादा बेहतर बना सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत, और सबसे ज़रूरी, पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत।